खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 News और मैं हूं आपके साथ दीपक। गलवान घाटी में 20 जवानों की शहादत के बाद देश में आक्रोश है और देश के कोने-कोने से शहादत का बदला लेने की आवाज उठ रही है। ऐसे में सीमा पर जंग की तैयारियां शुरू कर दी गई है और आसपास के गांवों को खाली कराया जा रहा है। देखिए हमारी ये रिपोर्ट। लद्दाख की गलवान घाटी में चीन के धोखे से देश भर में भारी आक्रोश है। देश के हर हिस्से में भारतीय सैनिकों की शहादत का बदला लेने की आवाजें उठ रही है। कई शहरों में चीन के खिलाफ प्रदर्शन भी हुए और दिल्ली में चीन के दूतावास के बाहर भी लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच देश में चीनी वस्तुओं का बहिष्कार भी जोरों से हो रहा है। कई जगहों पर तो लोगों ने चीनी वस्तुओं की होली भी जलाई। ऐसे में दूसरी तरफ सरकार चीन को उसकी हिमाकत का मुंहतोड़ जवाब देने की तैयारी में है। चीन के साथ लगी करीबन 3500 किलोमीटर की सीमा पर भारतीय थल सेना और वायु सेना को हाई अलर्ट पर रखा गया है। नौसेना को हिंद महासागर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहां चीन की नौसेना की नियमित तौर पर गतिविधियां होती रहती हैं। लद्दाख में एलएसी पर हथियारों की मूवमेंट भी शुरू हो चुकी है। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत शांति चाहता है, लेकिन उकसाने पर हर हाल में यथोचित जवाब देने में सक्षम है। इस कायराना हरकत को लेकर किस तरह से PM Modi चीन पर गरजे, जरा देखिए।
किसी को भी जरा भी भ्रम या संदेह नहीं होना चाहिए। भारत शांति चाहता है, लेकिन भारत उकसाने पर हर हाल में यथोचित, हर हाल में यथोचित जवाब देने में सक्षम है। और हमारे दिवंगत शहीद वीर जवानों के विषय में देश को इस बात का गर्व होगा कि वे मारते मारते मरे हैं।
देश के अलग-अलग हिस्सों से बदले की आवाज उठने के बाद हिंदुस्तान एक्शन में है। कैसे, दिखाएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जल्द लौटते हैं।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। चीन की इस कायराना हरकत के बाद देश में बदले की आवाज बुलंद हो रही है और हिंदुस्तान एक्शन में है। कैसे, जरा देखिए। इधर चीन की इस नापाक हिमाकत का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए दिल्ली में बैठकों का दौर जारी है। PM Modi ने भी इस मामले को लेकर शुक्रवार को सभी दलों की बैठक बुलाई है। ये तो तय है कि भारत ठोस कदम जरूर उठाएगा। वहीं लद्दाख में सेना ने अपनी ऑपरेशनल तैयारियों में तेजी लाते हुए आईटीबीपी की अग्रिम निगरानी चौकियों का कार्यभार अपने पास ले लिया है। हालांकि रक्षा मंत्रालय ने इसकी पुष्टि नहीं की है। कश्मीर से सेना के जवानों की अतिरिक्त टुकड़ियां साजो सामान के साथ पूर्वी लद्दाख के लिए रवाना कर दी गई है। एहतियात के तौर पर गलवान क्षेत्र में नागरिक संचार सेवा को भी बंद कर दिया गया है और बीएसएनएल ने आग्रह किया है कि 4G अपग्रेडेशन सुविधा में चीनी इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल ना करें। एलएसी पर भारतीय सैनिकों की शहादत के बाद मोदी सरकार एक्शन में है और सभी सैनिकों की छुट्टी रद्द कर दी गई है, जबकि देमचोक और पैंगोंग लेक के आसपास के गांव खाली कराए जा रहे हैं। वहीं वायुसेना के दो ए एन थर्टी टू विमान भी श्रीनगर और लेह पहुंच चुके हैं। लेह श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग का सोनमर्ग से आगे का रास्ता आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया है। सैन्य तनाव के बीच आईटीबीपी के जवान और अफसर अब सेना के साथ एलएसी पर गश्त करते हुए चीन की हरकतों की निगरानी कर रहे हैं और पैंगोंग झील में भी सेना की गश्त बढ़ा दी गई है। चीन की इस नापाक हरकत के बाद जिस तरह से दिल्ली में बैठकों का दौर जारी है और सीमा पर जंग की तैयारियां की जा रही है, ऐसे में साफ है कि ड्रैगन को उसकी इस कायराना हरकत का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए हिंदुस्तान तैयार है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।